नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing और आज का वीडियो है टॉप 5 यूनिक गैजट्स का एक नया एपिसोड जहाँ पर मैं लेकिया हूँ पांच इससे बहुत ही बड़ी और बहुत ही इंट्रेसिंग गैजट्स जो आपको मिल जाएंगे डिफर आपको जाओंग तरम इंवेस्टमट में जहां पर उनको जादा से जादा प्रॉफित मिले अनको एक एकसपर्ट एडवाईज की ज़रुवत यहां पर पड़ी और उससे भी पहले डीमैट अकांट की ज़रुवत पड़ेर ऑदेगी तो यहां पर में लेकिया मोडिलाल ओस प्लाटफॉर्म और मोतिलाल ओस्वाल इंडिया की वन ओफ बेस्ट ब्रोकरेश कंपनी है जहां पर इनको एक्सपिरेंस है मोर दन 30 इयर्स का और मोर दन 16 लाग कस्टमर्स इनके साथ जुड़े हुए है और इस प्लाटफॉर्म की सबसे अच्छी बात यह है कि यहां पर आपको zero maintenance charges pay करने पड़ते है तो यहां पर सबसे पहले DMAT account open करने के लिए इसके portal पर जाके आपको आपका PAN card, आदार card, आपके bank details एंटर करने है और जैसे आपका DMAT account यहां पर open हो जाता है यहां पर आपको एक stock advisor allocate किया जाता है जो यहां पर आपको assist करेगा कि कौनसे stocks आपको purchase करने चाहिए या फिर कौनसे stocks आपको sell out करने चाहिए उसे के साथ यहां पर आपको एक welcome basket प्रोवाइड किया जाएगा वर्ट 25,000 रुपीज का जहां पर आपको access मिलेगा इसके AI based tools का जिसकी help से आप काफी आसानी से stocks को purchase कर सकते हो plus guys यहां पर आपको 3,000 रुपीज के discount coupon codes भी provide किये जाएगे plus रुपीज 1,000 का brokerage cash back भी मिलेगा तो भाई यहां पर देर किस बात की जल्दी से जल्दी जाहिए अपना DMAT account open कीजिए मोतिलाल ओस्वाल platform की help से link मैंने नीचे description box में दे दिये and let's get started with the video so guys यहां पर जो सबसे पहला gadget है वो है OPPO band style और यह recently ही launch किया हुआ new smart band है OPPO की तरफ से तो सबसे पहले यहां पर box content की मैं बात करूँ तो वो actual band आपको देखने मलता है extra replacement strap उन्होंने provide किया black color में एक charging dock आपको देखने मलता है user manuals आपको provide किये है और यहां पर सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके color की और build quality की तो यहां पर उन्होंने जो color provide किया है वो है vanilla color में और यहां पर जो strap आपको देखने मलता है यह completely vanilla color में उन्होंने दिये है और side में यहां पर आपको aluminum की ring देखने मिलती है जो आपको एक aesthetic look देती है इस particular smart band को उसी के साथ यहां पर black color का replacement strap भी उन्होंने provide किया है जो एक silicone strap है और आप replace करके भी इसे use कर सकते हो overall इसकी build काफी अच्छी है body इसकी completely आपको plastic build में यहां पर देखने मिलती है आगे की तरफ अगर मैं display की बात करूँ तो 1.1 inch का AMOLED display उन्होंने provide किया है जो completely एक touch display है PG की तरफ यहां पर आपको देखने मिलते है उसके कुछ sensors और charging point तो सबसे पहले यहां पर हम देखेंगे इस particular watch की UI को सबसे पहले यहां पर आपको वो actual home screen देखने मिलते है और इसके watch faces कुछ इस तरह की से बस आप swipe करके change कर सकते हो जैसे आप इसके ओपर tap करते हो यहां पर battery percentage, steps, calories, date आपको visible हो जाती है नीचे की तरफ swipe करते हैं यहां पर आपकी daily activity आपको visible हो जाएगी यहां पर आपको workout modes देखने मिलते हैं तो total 12 workout modes उन्होंने यहां पर include किये जिसमें आपको swimming का भी mode देखने मिलते है क्योंकि यह जो particular watch है यह है 5 ATM water resistance तो directly आप पानी में भी इसे सबमच कर सकते हो फिर भी यहां पर आपको tension लेने की जरुवत नहीं है उसे के साथ next menu में यहां पर आपको heart rate का menu, spo2 का menu, sleep monitoring और यहां पर breathe का option दिया है weather का option यहां पर आपको देखने मिलता है फिर यहां पर tools के option में आपको music, control, stopwatch, timer, alarm, find my phone, camera जैसे कई सारे accessing tools देखने मिलते हैं और settings के menu में यहां पर आप D&D, brightness, display timer, vibration, reset, कई सारी चीज़े इसकी help से भी setup कर सकते हो और फिर यहां पर आपको notification का menu देखने मिलता है and guys that's it यही सारी चीज़े आपको इसके UI में देखने मिलती है so guys overall इस particular watch का जो UI है वो similar आपको देखने मिलता है OnePlus Band जैसे हाला कि यह complete जो smart band है वो completely आपको OnePlus Band का ही यहां पर copy देखने मिलता है उसे के साथ हम बात करेंगे इसके application के UI की और guys यहां पर इसके app में आपको देखने मिलता है इसका heart rate, sleep, spo2, workout, locks फिर fitness में यहां पर आप directly phone से भी trigger कर सकते हो आपकी activities जैसे की running हो गया या फिर walking हो गया manage device में यहां पर आप device को manage कर सकते हो more settings में जाके आप additional settings इसमें कर सकते हो प्लस इसका firmware भी आप update कर सकते हो और यहां पर इसकी सबसे अची बात यह लगी कि directly आप जैसी यहां से watch face को update करते हो यहां पर आपका जो watch face है immediately app में update हो जाता है और काफी basic UI में यह application आपको देखने मिलता है और प्लस इस particular band में आपको continuous heart rate tracking भी देखने मिलता है उसी की साथ यहां पर उन्होंने continuous SPO2 monitoring का भी option यहां पर provide किया है तो इसका UI है या फिर features की अगर मैं बात करूँ तो सारे features आपको इस particular band में देखने मिलता है और फिर हम बात करेंगे इसके battery life की तो यहां पर उन्होंने 100MH की battery provide किये जो typical usage पर आपको 12Ds की battery life यहां पर provide करेगी तो भाई battery life भी यहां पर काफी बढ़िया है और यहां पर गौर करने वाली बात यह है कि यह फिलाल के लिए सिफ Android devices के लिए supported है iOS के लिए इसका support आपको देखने नहीं मिलता है तो भाई यह एक drawback लगा इस particular band का और अगर हम बात करेंगे इसके pricing की तो यह आपको मिल जाता है 2799 रुपीज की price में तो भाई pricing के मामले में जी हाँ आपको एक additional strap भी उन्होंने यहाँ पर provide किया है तो भाई यह भी particular band काफी अच्छा band है इसकी link में नीचे description box में drop कर दूँगा तो यहाँ पर जो अगला gadget है वो है handy stitch company का portable handheld swing machine और guys सबसे पहले हम box content की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको वो actual swing machine देखने मिलते है user manual उन्होंने provide किया है और कुछ additional needles और bobbins भी यहाँ पर आपको देखने मिलते है तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे इसके build quality की तो completely plastic build में आपको देखने मिलते है और center में यहाँ पे जो setup है उसका एक्छिया setup वो completely उन्होंने stainless steel में अपर, प्रोवायड की है यहाँ निचे की तरफ, उन्होंने button प्रोवाड किए जो है power on button और उपर की तरफ, यहाँ आपको compartment देखने मिलते है जिसमें आपको insert करन तो सबसे पहले यहाँ पर जो bobbin होता है उसे आपको setup करना है हाला कि हमारे case में already यह setup करके आया था तो सबसे पहले यहाँ पर हम इसे test करेंगे और यहाँ पर हम एक handkerchief लेते हैं और उसे यहाँ पर stitch करेंगे straight line में और आप देख सकते हो जैसे हम यहाँ पर power on button प्रेस करते हैं यह काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पर stitching कर रहा है completely straight line में और यहाँ पर आप देख सकते हो final output काफी बढ़िया तरीके से इसने यहाँ पर stitch कर लिया है उसे की साथ यहाँ पर हम try करना चाते है कुछ zigzag type की movements तो यहाँ पर हम वापस इस handkerchief को fold करके stitch करते हैं और आप देख सकते हो जो handkerchief है वो stitch हो रहा है हाला कि यहाँ पर different different position में जैसी में turn कर रहा हूँ यहाँ पर मुझे कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है और यह भी काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पर stitch हो चुका है सो भाई overall यह जो particular portable stitching machine है यह काफी बढ़िया तरीके से work करता है इसमें आपको एक port भी देखने मलता है input port जिसमें directly आप 5 volts का plug-in power supply भी दे सकते हो हाला कि वो चीज़ उन्होंने box के अंदर include नहीं किये बट यह portable ही काफी बढ़िया है मतलब double A batteries insert कीजिए और आप इसे use कीजिए और यहाँ पर मैं आपको एक short demo बताना चाहता हूँ इसके sound का कि कितना sound यहाँ पर आपको सुनाई देता है सो कुछ इस तरीके से आपको इसका sound सुनाई देगा जैसे actual stitching machine work करते है उसी तरह यहाँ पर भी आपको sound सुनाई देता है और guys यह काफी handy machine है मतलब easily आप कोई भी चीज़ यहाँ पर stitch कर सकते हो आपको बाहर लेके जाने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है और अगर मैं बात करूँ इसके pricing की तो यह आपको मिल जाता है 449 रुपीस की price में जो काफी जादा कम है और यह काफी helpful and useful gadget है तो यहाँ पर जो अगला gadget है वो है Tukeser Company का noise cancellation microphone और यह एक gaming microphone है जिसके अंदर आपको RGB LED light भी देखने मिलती है तो सबसे पहले यहाँ पर अगर मैं इसके build quality की बात करूँ तो completely plastic build में आपको यह देखने मिलता है और यहाँ पर जो wire उन्होंने provide किये वो approximately 1.5 meters की है और यहाँ पर नीची की तरफ आपको एक button देखने मिलता है जिसकी help से आप mic को turn on और turn off कर सकते हो नीची की तरफ काफी बढ़िया RGB LED light देखने मिलती है जिसे आप customize तो नहीं कर सकते है बढ़ यह continuously run होते रहती है और उपर की तरफ यहाँ पर आपको 360 degree omnidirectional matrix array microphone उन्होंने provide किया और अंदर की तरफ आपको chipset भी देखने मिलती है जो noise cancellation के लिए यहाँ पर work करती है और इसके अगर मैं sensitivity के बात करो तो minus 38 dB से लेके plus 3 dB तक इसकी sensitivity है और यहाँ पर जो उन्होंने इसका neck provide किया है वो आपको flexible goose neck देखने मिलता है जिसे आप काफी बढ़िया तरीकी से different different direction में यहाँ पर mode सकते हो और अभी time है इस Tukeser mic को यहाँ पर test कने का तो यहाँ पर हमने Windows laptop के साथ इसे connect किया है और यहाँ पर जो Windows का regular recorder है उसमें हम इसके recording को start करते है तो यहाँ पर जो भी आप audio अभी सुन पारे हो वो completely इस Tukeser mic से capture हो रहा है and I hope यहाँ पर जो इसकी audio quality है वो काफी अच्छी आ रही होगी क्योंकि हाला कि इसे already हमने test किया था different different laptops पर इसे test किया था macbook पर test किया था अब PS के साथ भी इसे use कर सकते हो बट obvious Windows laptop के साथ तो अभी फिलाल यह connected है और guys इसमें आपको एक chip देखने मिलते है बढ़िया लगी so guys यह जो particular gaming mic है वो काफी बढ़िया mic है especially इसका जो 360 degrees omnidirectional mic उन्होंने provide कि है वो काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पर work करता है हाला कि उसकी RGB lighting है उसे आप यहाँ पर control नहीं कर सकते एक certain flow में ही यहाँ पर चलती रहती है और उसकी brightness भी इतनी जादा मुझे अच्छी नहीं लगी बट guys overall यह काफी अच्छा gaming mic है pricing की अगर मैं इसके बात करूँ तो आपको यह मिल जाता है 1200 रुपीस की price में जो काफी बढ़िया price है प्लस इसके साथ आपको एक साल की warranty भी देखने मिलती है इस particular price range में काफी बढ़िया यह particular noise cancellation mic है यहाँ पर अगला gadget है वो है free man's company का digital measuring tape तो सबसे पहले यहाँ पर box content में आपको वो actual tape देखने मिलती है उसके साथ यहाँ पर उन्होंने एक pouch provide किये और एक user manual आपको देखने मिलता है तो यहाँ पर अगर मैं इसके build quality की बात करूँ तो completely plastic build में आपको यह देखने मिलता है side में यहाँ पर उन्होंने buttons provide किये है जिसमें आपको hold का button different units के button उन्होंने प्रोवाइड किये है power on का button देखने मिलता है उसी के side में यहाँ पर आपको battery का compartment देखने मिलता है जिसमें already उन्होंने यहाँ पर battery provide की है दूसरी तरफ यहाँ पर आपको red color का button उन्होंने provide कि है जिसकी help से आप इस measuring tape को यहाँ पर rewind कर सकते हो उन्होंने 7 segment display प्रोवाइड कि है जिसके उपर आपको सारे values यहाँ पर visible हो जाते है तो सबसे पहले यहाँ पर हम इसे test करेंगे तो यहाँ पर हम करते हैं इसे power on और power on करते हैं यहाँ पर उपर की तरफ आपको display visible हो जाता है तो यहाँ पर जो units है हम centimeter में यहाँ पर set करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो जैसी मैं इस tape को यहाँ पर extend कर रहा हूँ यहाँ पर आपको value दिखना चालू हो चुकिए तो यहाँ पर जो iPhone है उसकी हम लोग यहाँ पर width की test करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो जो cm में value है वो आ चुके है और यहाँ पर हम इस value को hold बटन से hold करके रखते है और जैसी आप rewind करते हो इस particular tape को फिर भी आप देख सकते हो जो value है hold position में आपको यहाँ पर देखने मिलते है जो बहुत ही बढ़िया बात है उसे के साथ यहाँ प particular digital measuring tape है यह काफी accurate measuring tape है और काफी handy है तो जो traditional measuring tape है उससे ज्यादा accuracy आपको इस particular device में देखने मिलने वाली है और अगर मैं बात करूँ इसके pricing की तो यह आपको मिल जाता है approximately 1600 रुपीस की price में जो काफी बढ़िया pricing है और guys यह एक must have device है हर घर के लिए जो traditional tape से measuring tape उससे अच् आखरी gadget है वो है Zebronics company का Zev Wonder Bar 10 और guys यहाँ पर यह जो particular sound bar है इसमें आपको RGB lighting देखने मिलते है प्लस आप इसे convert कर सकते हो दो individual speakers में तो सबसे पहले यहाँ पर मैं box content की बात करना चाहता हूँ वो actual speaker आपको इसमें देखने मिलता है that's it guys कोई भी additional चीज़े यहाँ पर उन्ह में आपको काफी बढ़िया RGB lighting उन्होंने प्रोवाइड किया है और side में यहाँ पर आपको एक knob देखने मिलता है जिसकी help से आप volume को adjust कर सकते हो और उसी के अंदर आपको power on का button भी उन्होंने प्रोवाइड किया है नीची की तरफ आपको 3.5 mm का microphone input और audio input प्रोवाइड किया और यहाँ पर output में आपको USB cable देखने मिलती है audio jack उन्होंने प्रोवाइड किया है और एक microphone jack भी देखने मिलता है जैसे मैंने आपको पहले बता है इस particular sound bar को कुछ इस तरीके से बस आपको यहाँ पर pull out करना है और आप इससे disemble करके आप दो speakers में भी इससे convert कर सकते हो और य जल्दी जल्दी चेंज होती थी तो काफी बढ़िया effect यहाँ पर आपको देखने मिल सकता था तो भाई अभी time में इसकी audio quality test करने का और यहाँ पर उन्होंने दो speakers में 55 watts के speakers प्रोवाइड किये तो total आपको 10 watts का output sound यहाँ पर देखने मिलता है तो अभी हम test करते हैं इसकी audio quality I'm just good at caring too much I'm just good at caring too much Is it too much to ask that you leave your mind I never was good at sharing So guys, जैसे आपने सुने इसकी audio quality काफी अच्छी audio quality यहाँ पर आपको देखने मिलती है और guys, overall यह काफी अच्छे speakers है जैसे आप sound bar में भी convert कर सकते हो या फिर different speakers की तोर पे भी use कर सकते हो और अगर मैं बात करूँ इसके pricing की तो यह आपको मिल जाते है 899 रुपीज की price में जो काफी अच्छी pricing है और but obvious zebronics का product है तो यहाँ पर आपको warranty भी देखने मिलेगी तो guys इस particular price category में यह काफी interesting sound bar plus speakers है तो दोस्तों जैसे आपने देखाए इन पाचो गैजट का unboxing गैजट काफी unique है काफी interesting है और भाई यह काफी helpful है आपके day to day life में ज़रूर consider कीजे इन gadgets को links मैंने नीचे description box में दे दिये और जैसे मैंने आपको बताया stocks market के बारे में ज़रूर अपना DMAT account open कीजिए जुड जाएए मूतिलाल ओस्वाल के साथ link उसकी भी आपको नीचे description box में मिल जाएगी तो guys बस यही था आज का वीडियो I hope आपको वीडियो पसंद आए होगा कर दो बस्वाले का वीडियो आपको आपको प्रेंश सेख़ 10 वीचे लाएखब के साथ च्चित कर दो दो